StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
इंडिया के अंदर हमने कई सारे ब्रिज कोलैप्सेस के इंसिडेंट्स देखे हैं। कोलकाता के अंदर एक bridge collapse हो गया था, मुंबई के अंदर एक bridge collapse हो गया था और अब रिसेंट डेवलपमेंट हमें गुजरात में देखने मिला, जहां पे मोरबी नाम की जगह पर मच्छू रिवर के ऊपर बना हुआ लगभग 230 मीटर का एक ब्रिज था, सस्पेंशन केबल ब्रिज था, जो कि ब्रेक हुआ है। अब आप इस खबर से तो वाकिफ है, बट वास्तव में कारण क्या है, रीजन क्या है जिस वजह से ये सस्पेंशन केबल ब्रिज ब्रेक हुआ, इसको हम एक्सप्लोर कर रहे हैं इस सेशन के माध्यम से। Welcome to StudyIQ IAS। मेरा नाम है वसु कटारा, योर वीके सर। आज मैं आपको समझाने जा रहा हूं कि what are the possible reasons behind the collapse of the suspension bridge in Morbi Gujarat. Suspension cable bridge क्या होते हैं, आइए समझते हैं। ये किसी एरिया को कनेक्ट करते हैं। अब कोई भी सस्पेंशन ब्रिज अगर हमें बनाना है तो कुछ फैक्टर्स का हमें ध्यान रखना है। पहले तो आपको दो एरियाज के बीच में एंकरेज बनाना पड़ेगा। यहाँ पे दो आपको एंकरेज दिख रहे हैं, उसके ऊपर दो टावर लगेंगे और टावर पे लटकेगा आपका एक सस्पेंशन केबल, जो कि आपको देखने मिलता है क्रॉस सेक्शन के तौर पे, मतलब दो एरियाज को कनेक्ट करता है। अब मतलब दो तरीके से ऐसे सस्पेंशन केबल लटके होंगे, जैसे आप मेरे हाथ देख सकते हैं, एक केबल ये हो गया, एक केबल ये हो गया। अब बीच में एक पाथवे है, एक प्लेटफॉर्म, एक डेक है जहां पर लोग चलकर जा सकते हैं। अब वही प्लेटफॉर्म, वही डेक में लोग खड़े भी हुए थे। आपने भी कई सारी वीडियोस देखी होंगी जिनमें लोग, सारे लोग 400, 500 प्लस पीपल वर देयर, जबकि कैपेसिटी वैसे ज़्यादा नहीं होती है सस्पेंशन केबल ब्रिज की, 250 हद से ज़्यादा 200 की कैपेसिटी, 250 की कैपेसिटी हो सकती है, बट उस टाइम पे 400-500 लोग मौजूद थे। ये ब्रिज काफ़ी समय से रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए बंद पड़ा था और वापस जब खोला गया, because it was a tourist destination, एक ऐसी जगह थी, और गुजरात सरकार की तो वेबसाइट पे भी देखने मिलेगा इसके बारे में, नाइनटीन सेंचुरी का अंग्रेजों के दौरान बनाया गया एक suspended cable bridge which is considered to be a technological and architectural marvel. बहुत ज़्यादा इसको फेमस माना जाता था गुजरात में और लोग घूमने आते थे, देखने आते थे, कई सारे पर्यटक, कई सारे टूरिस्ट इसे देखने आते थे। और वही हुआ, काफ़ी समय बाद ओपन किया गया था, कई सारे टूरिस्ट भी इसे देखने आए थे और उसी के मध्य, उसी के बीच में आपको ये bridge collapse होता हुआ देखने मिला। अब आईआईटी कानपुर के एक प्रोफेसर की राय सुनते हैं क्या है। आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर ने मीडिया से जब इंटरेक्ट किया, उन्होंने देखा कि ये एक्चुअली प्रॉब्लम हुई क्या है और उन्होंने समझा कि कभी भी कोई भी ब्रिज ऐसे ब्रेक नहीं होता, कोई भी सस्पेंडेड केबल ब्रिज हमेशा प्रोटेक्टेड रहता है because of the vertical suspenders. अब आप पूछेंगे उसका मतलब क्या है? अरे भाई सीधी सी बात है कि एक ब्रिज है तो उस पर कई सारे केबल लटके हुए हैं, जैसे यहाँ पे भी आपको देखने मिला ये वर्टिकल केबल्स हैं जो इस पे अटैच्ड है, कई सारी वर्टिकल केबल देखने मिल रही है, जैसे ये वर्टिकल केबल जो इसको पकड़ के होल्ड करके ब्रिज को सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है। अब एक केबल स्नैप होगी, ब्रेक होगी, तो दूसरी केबल, तीसरी, चौथी, बाकी केबल्स हैं ना प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने के लिए पूरे स्ट्रक्चर को। तो ये वर्टिकल सस्पेंडर्स प्रोटेक्ट कर सकती थी, बट वो शॉक्ड थे कि जो एक स्लो प्रोसेस है, धीरे धीरे केबल ब्रेक होती है, वो अचानक से कैसे कोलैप्स कर गया। और जो ये वुडन डेक अभी रिसेंटली रिपेयर हुआ था, और अब आप एक चीज सुन के बिल्कुल शॉक हो जाएंगे, ओरेवा नाम की ऑर्गेनाइजेशन, O R E V A, Oreva नाम की ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इसका रिपेयर एंड मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट लिया था। ये मोरबी म्युनिसिपैलिटी के तहत आता था ब्रिज, और म्युनिसिपल अथॉरिटी ने ओरेवा नाम की ऑर्गेनाइजेशन को ठेका दिया था कि आपको करना है जी रिपेयर एंड मेंटेनेंस का काम। घर में आपके अजंता की घड़ियां होंगी ना, अजंता कंपनी घड़ियां दीवार पे जो लटकाते हैं, हाँ इन्हीं की है वो, इन्हीं का प्रोडक्ट है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, कई सारे इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चर करती है ऑर्गेनाइजेशन। अब इसकी कोई एक्सपर्टीज तो नहीं है रिपेयर एंड कंस्ट्रक्शन के सेक्टर में या सिविल इंजीनियरिंग के सेक्टर में, पर फिर भी इसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया और इस चीज की इन्वेस्टिगेशन चल रही है, जांच चल रही है कि क्या करप्शन इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल था, क्या म्युनिसिपल अथॉरिटीज और गवर्नमेंट के कुछ ऑफिशियल्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे, क्या करप्शन की वजह से डेढ़ सौ लोगों की जान गई, क्या रीजन था, उसका पूरा इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। पीएम भी यहाँ पर विजिट के लिए आ रहे हैं। तो हम वापस अपने टॉपिक पे आके वापस समझते हैं कि कैसे काम करता है एक सस्पेंशन ब्रिज। मैंने बताया एंकरेज सेटअप करते हैं, उसके ऊपर टावर लगते हैं, टावर से लटकता है एक सस्पेंशन केबल और एक प्लेटफॉर्म बनाया जाता है जिस पर लोग चल सकते हैं। कई जगहों पे तो उससे व्हीकल्स भी पास होते हैं। और पूरा सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए ऐसे कई सारे वर्टिकल सस्पेंडर केबल बनाई जाती है जो कि सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं पूरे स्ट्रक्चर को। और यहीं पे इशू था सारा कि ये वर्टिकल सस्पेंडर केबल्स कहा जा रहा है एक्सपर्ट्स के द्वारा दे वर करोडेड, जंग लगी हुई थी, खराब थी, अच्छी क्वालिटी की नहीं थी, पता नहीं रिपेयर किया भी या नहीं किया, कोई फिटनेस सर्टिफिकेट भी नहीं मिला था, बस ओपन कर दिया पब्लिक के लिए। और जो ओरेवा नाम की ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया, वो टिकट देती थी लोगों को इस ब्रिज को क्रॉस करने के लिए, तो बिना किसी चीज को ध्यान में रखे हुए कि कितना ओवर क्राउड हो चुका है, भीड़ हो चुकी है, लोगों को आने जाने दिया, सिर्फ पैसा कमाने के लिए टिकट बांटी गई लोगों को और ओवर क्राउडिंग हो गई। अभी आपने रिसेंटली देखा होगा साउथ कोरिया में भी स्टैम्पीड हुआ है।
उसमें डेढ़ सौ लोगों की जान चली गई। एक एक्चुअली फिनोमिना हमें देखने मिल रहा है कोविड के बाद कि कोविड के दौरान लोग घर से ज़्यादा बाहर निकल नहीं पाए, कोविड में घर में बंद रहना पड़ा। लॉकडाउन के टाइम पर अलग अलग देशों में अब कोई भी त्यौहार, कोई भी इवेंट आता है तो बहुत मास, बहुत ज़्यादा जनता बाहर निकलती है। कॉन्सेप्ट आजकल आजकल चल रहा है न्यूज़ में, रिवेंज टूरिज्म या रिवेंज शॉपिंग, कि लॉकडाउन के दौरान ज़्यादा खर्चा कर नहीं सके, शादियां अटेंड नहीं कर सके, अलग अलग एंटरटेनमेंट इवेंट्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सके, तो अब जाकर लोग पार्टी करने, इवेंट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए बाहर निकल रहे हैं और बड़ी तादाद में निकल रहे हैं, बहुत ज़्यादा खर्चा भी करते हैं, बहुत ज़्यादा टूरिज्म भी हो रहा है, जो कि अच्छा है इकोनॉमी के लिए। पर दिक्कत ये हो रही है ना कि इतनी भीड़, इतने लोगों को कंट्रोल करने के लिए अगर मैकेनिज्म नहीं हो तो प्रॉब्लम होती है। अब एनडीएमए की भी गाइडलाइन है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, कि कहीं पे भी ओवर क्राउडिंग इतनी ज़्यादा होगी तो स्टैम्पीड, भगदड़ जैसी हलचल हो सकती है। कोई भी ब्रिज है, ब्रिज तो चलो अब कितना भी स्टेबल हो, अगर उस पर बहुत वेट पड़ेगा तो उसका प्लेटफॉर्म तो ब्रेक होगा ना, लॉजिक वाली बात है। तो यही इशू हुआ यहाँ पर कि ये वर्टिकल सस्पेंडर केबल ब्रेक हुई, ओवर क्राउडिंग हो रखी थी, इसमें लालच देखा जा रहा है कंपनी का, म्युनिसिपैलिटी और म्युनिसिपल अथॉरिटीज के कुछ लोगों के करप्शन का भी हमें खुलासा हो सकता है कुछ टाइम बाद, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन चल रही है। पर जो एक्सपर्ट्स की राय है, जिन्होंने प्राइमा फेसी मतलब शुरुआत में इस चीज को देखा, वो यही कह रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक सस्पेंशन केबल, ऐसे सस्पेंशन ब्रिज और उसकी सस्पेंशन केबल्स, वर्टिकल सस्पेंडर्स अचानक से टूट जाए। इस चीज पर उन्होंने क्वेश्चन उठाया कि इसकी इंफ्रास्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ ही थी नहीं, किस बात का रिपेयर हुआ फिर तो। इसी चीज पर क्वेश्चन आपको देखने मिल रहा है, उठाया गया है। और अब मैं अलग अलग प्रकार के दुनिया में ब्रिजेस होते हैं, आर्च ब्रिजेस होते हैं, बीम, कैंटिलीवर हो गया, ट्रस ब्रिज हो गया, टाइड आर्च हो गया। सस्पेंडेड, जो सस्पेंडेड केबल ब्रिज है, सस्पेंशन केबल ब्रिज है, उनको बहुत पॉपुलर माना जाता है। आपने गोल्डन गेट ब्रिज का नाम सुना है यूएस के अंदर? ब्रुकलिन ब्रिज का नाम सुना है? अरे करण जौहर की बहुत सारी पिक्चर में देखा भी होगा शायद, अगर नाम नहीं सुना भी हो, वरना गूगल तो आप कर ही सकते। ये ब्रिजेस भी सस्पेंशन ब्रिजेस हैं दुनिया में बहुत जगहों पे, इंडिया में ही। अब आपसे मैं पूछ रहा हूँ, इंडिया के दो तीन पॉपुलर सस्पेंशन ब्रिजेस के नाम कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, कौन से कौन से हैं। तो 2000 मीटर तक की लेंथ तक बहुत आराम से बनाए जा सकते हैं। ये तो 230 मीटर का था, बट वही हुआ कि ओवर क्राउडिंग, जो कि एनडीएमए के गाइडलाइंस के भी खिलाफ है, बहुत सारे लोग वहां पे इकट्ठा हुए, कुछ लोग केबल्स को हिला भी रहे थे, वीडियो में हमें ऐसे देखने मिला, और वीडियो में नहीं दिखाऊंगा क्योंकि आ, इतने सारे लोगों की जान गई है, we have to be sensitive about the issue. तो मैं बस यही कहना चाहूँगा कि बहुत सारे ऐसे फैक्टर रिस्पॉन्सिबल रहे जिसकी वजह से यहाँ पर पूरा ऐसा इंसिडेंट हुआ, जिस वजह से काफ़ी मासूम, लगभग 150, कुछ 141 कह रहे हैं, कुछ 150 कह रहे हैं, अलग अलग रिपोर्ट से खुलासा हो रहा है, तो लगभग 150 लोगों की जान चली गई। ऐसा इंडिया में ना हो फिर से। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और स्टेट एजेंसीज को अब रिव्यू करना चाहिए सारे स्टेट ब्रिजेस, हर प्रकार के आर्च ब्रिज, जो भी 19वीं 20वीं सदी के, ये तो अंग्रेजों के टाइम पे बनाया गया था ना, इतने पुराने ब्रिजेस का असेसमेंट होना चाहिए। सेतु भारतम प्रोजेक्ट चल रहा है भारत सरकार का फुट ओवर ब्रिजेस के लिए और अलग-अलग ब्रिजेस की क्षमता को देखने के लिए, और कई सारे रिव्यू कैंपेन्स अलग-अलग अथॉरिटीज चला रही है। तो अथॉरिटीज को कॉलेज प्रोफेसर्स, यूनिवर्सिटीज, आईआईटीज के प्रोफेसर्स, इन सब की मदद से एक कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करना चाहिए कि कितनी क्षमता है किस, किसी ब्रिज की, उस पर मैक्सिमम कितने लोग जा सकते हैं, और लिखना चाहिए प्रॉपर बाकायदा। जैसे किसी भी टूरिस्ट एरिया में जाते हो ना, कि मैं एक बार, मैं नाम नहीं लूंगा उस जगह का, मैं एक फोर्ट में गया था, वहां पे लिखा हुआ था दैट एट अ टाइम इतने लोग ही, एट अ टाइम इतने लोग ही उस फोर्ट में जा सकते हैं, ओवर क्राउडिंग से बचने के लिए। तो ये बेस्ट प्रैक्टिसेस इंडिया को दूसरे देशों से अडेप्ट करनी चाहिए, दूसरे देशों में जो हो रहा है उसे सीखना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि ऐसा इंसिडेंट जहाँ पे मासूमों की जान गई ऐसा फिर ना हो। किसी मंदिर में, किसी धार्मिक स्थल पे, किसी भी ऐसी जगह पर जहाँ पे बहुत ओवर क्राउडिंग होता है, कोई भी ब्रिज है, कोई भी एरिया है, वहाँ पर हमें इंश्योर करना है फ्यूचर में ऐसी कोई ट्रेजेडी फिर ना हो जैसी आपको morbi tragedy के रूप में देखने मिली। तो शुक्रिया इस सेशन में जुड़ने के लिए। आई एंड StudyIQ, मैं और StudyIQ परिवार जितने भी लोगों के साथ ये दुखद गतिविधि, ये सैड इवेंट या ट्रेजेडी हुई है, उनके प्रति श्रद्धांजलि प्रस्तुत करते हैं। और बस हम यही चाहते हैं दैट फ्यूचर में ऐसा कोई इवेंट कभी रिकर ना हो। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ और एक्सपर्ट्स की गाइडेंस और गाइडलाइंस को फॉलो किया जाए, क्योंकि लोगों की जान इतनी भी हल्की नहीं है, इतनी भी सस्ती नहीं है, ऐसे कई सारे लोगों की मृत्यु होती रहे। In future we have to be better, we have to build back better. Thank you. जय हिंद to all of you. Good luck.
Hi, I'm Darpan Natto and I have subscribed to StudyIQ course. This course is really comprehensive and detailed. This course provides live classes and also live doubt clearing sessions. PDF and PPT notes are available after each class. Preparing for UPSC CSE requires tremendous hard work and also proper guidance. And StudyIQ is providing good guidance for the aspirants to prepare for UPSC prelims and mains efficiently, and that also at a very affordable cost. I am preparing for UPSC CSE 2023 and thank you StudyIQ for helping me out.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।